एक ऐसा वीर मराठा जिसने मुगलों को इतनी बार हराया कि मुगल इनका नाम सुनते ही कांपते थे। सिर्फ एक बंदा और बीस हजार की सेना आठ लाख मुगल सेना पर भारी पड़ रहे थे। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं छत्रपति संभाजी महाराज की। फिलहाल एक फिल्म आ रही है या फिर आई है छावा, जो कि संभाजी महाराज के ऊपर बनी हुई है, जिनमें लीड रोल कर रहे हैं विकी कौशल। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम छत्रपति संभाजी महाराज के बारे में जानने वाले हैं। छत्रपति शिवाजी महाराज का बड़ा बेटा संभाजी महाराज, जो सोलह सौ सत्तावन में इनका जन्म होता है और दो साल की उम्र में ही उनकी माता की मृत्यु हो जाती है और माँ जीजाबाई यानी शिवाजी की माता यानी संभाजी की दादी, वो उनको बड़ा करती है। संभाजी महाराज बचपन से ही इतना खतरनाक थे कि तेरह साल की उम्र में तेरह से ज़्यादा भाषाएं सीख चुके थे। संभाजी महाराज को हॉर्स राइडिंग, तलवारबाजी, तीरंदाजी और बॉडी बिल्डिंग का बहुत ही शौक था। इनको शास्त्र और शस्त्र का भरपूर ज्ञान था। साठ किलो की तलवार लेके सिर्फ सोलह साल की उम्र में अपनी पहली जंग लड़ते हैं और जीतते भी हैं। पिता शिवाजी मुगलों के साथ लड़ने में व्यस्त थे तो संभाजी महाराज सिर्फ उन्नीस साल की उम्र में रायगढ़ के किले को संभालना शुरू कर लिया था और उज्जैन के कवि कलश को अपना सलाहकार बनाया था। कवि कलश काफी अद्भुत सलाहकार थे। जब वो तेईस साल के थे तो वीर मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज का देहांत हो जाता है और सिर्फ तेईस साल की उम्र में औरंगजेब का सबसे बड़ा किला यानी औरंगाबाद का किला उसे उखाड़ फेंकते हैं और धन पैसा सब कुछ लूट लेते हैं। औरंगाबाद की इस बड़ी लूट और हार ने औरंगजेब को टेंशन में ला दिया था कि आखिरकार तेईस साल का बच्चा ऐसा कैसे कर सकता है। औरंगजेब ने अपने सेनापति हुसैन अली को बुलाते हैं और तीस हजार हाथी और काफ़ी सारी सेना देते हैं और कहते हैं कि इस तेईस साल के बच्चे को मार डालो। हुसैन अली कहता है ये काम वो सिर्फ दो दिन में ख़त्म कर देगा, लेकिन दो दिन तो क्या एक साल तक संभाजी महाराज का कुछ कुछ उखाड़ नहीं पाया हुसैन अली। सोलह सौ अस्सी, सोलह सौ इक्यासी, सोलह सौ बयासी में भी अटैक करवाया, लेकिन फिर भी हुसैन अली जीत नहीं पाया। संभाजी महाराज ने नौ साल में करीब एक सौ बीस लड़ाइयाँ लड़ी, उनमें से एक भी नहीं हारी थी। औरंगजेब एक प्लान बनाता है। वो सोचता है कि उसने पूरा नॉर्थ तो जीत लिया है, सिर्फ साउथ ही बाकी है जीतना, तो क्यों ना साउथ से लेके चारों तरफ से घेरा जाए इस छोटे बच्चे को और बाद में मार दिया जाए। औरंगजेब संभाजी महाराज से नौ साल तक लड़ता रहा, लेकिन संभाजी महाराज ने नौ साल तक औरंगजेब को हराते रहे। औरंगजेब की आठ लाख की सेना संभाजी महाराज और उनकी बीस हजार की मराठा सेना का कुछ उखाड़ नहीं पाए। औरंगजेब तिलमिला रहा था क्योंकि वो संभाजी को किसी भी प्रकार से हरा नहीं सकता था, क्योंकि उसका एक सपना था पूरे हिंदुस्तान पर कब्जा करना, पूरे हिंदुस्तान को जीतना, लेकिन वो अब सपना सिर्फ सपना ही रह गया था। लेकिन गजब की बात तो ये थी कि औरंगजेब भी बड़ा गजब का आदमी था, क्योंकि वो इतनी बार हारने के बावजूद भी हार नहीं मान रहा था। उसने एक और षड्यंत्र रचा और एक दिन संभाजी महाराज और उनके साले साहब यानी कि गणोजी शिर्के के बीच, यानी उनकी पत्नी के भाई, इन दोनों के बीच किसी बात को लेकर अनबन हो जाती है। तो ये बात औरंगजेब को पता चल गई और गणोजी शिर्के और औरंगजेब एक दूसरे मिल जाते हैं। एक दिन संभाजी महाराज और कवि कलश गुप्त रास्ते से किसी गुप्त मीटिंग के लिए जाने वाले थे। तो ये बात गणोजी शिर्के औरंगजेब को बताता है और औरंगजेब 2000 सैनिकों को भेजता है और उसी गुप्त रास्ते भेजता है जहां संभाजी और कवि कलश गए थे। चारों तरफ से संभाजी महाराज को, कवि कलश को वो 2000 सैनिकों ने घेर लिया था। 8 लाख मुगल सैनिक इनका कुछ उखाड़ नहीं पाए थे, लेकिन 2000 सैनिकों ने इनको हरा लिया था, क्योंकि धोखे से पकड़ा गया था। गणोजी शिर्के बेईमान हो गया था, अपने ही परिवार के सदस्य ने संभाजी महाराज को धोखा दे दिया था। औरंगजेब कई सालों से संभाजी महाराज से परेशान हो चुका था, तो संभाजी और कवि कलश को ऊंट से उल्टा लटका दिया जाता है और पूरे शहर में घुमाया जाता है। लोग उनको पत्थर मारते हैं, उनको पीटते हैं और बाद में आखिरकार काल कोठरी में डाल दिया जाता है। औरंगजेब संभाजी महाराज से मिलता है और उनसे डिमांड रखता है कि अगर उन्हें जिंदा रहना है तो अपना मराठा एम्पायर उसके हवाले कर दे, सारा धन सारी दौलत उसे दे दे और अपने धर्म को परिवर्तन कर दे। इसके बदले में संभाजी महाराज कहते हैं कि वो एक बार नहीं चाहे हजार बार उसे मारो, लेकिन अगर मर गया तो फिर से जन्म इसी धर्म में लेगा। मैं अपने हिंदू राष्ट्र के लिए एक बार नहीं बल्कि हजार बार मर सकता हूँ, लेकिन अपना धर्म नहीं त्याग सकता। इन दोनों ने अन्न जल का त्याग कर दिया था, शरीर को लेके सुन्न हो चुके थे, लेकिन औरंगजेब भी रुकता नहीं है। इन दोनों के नाखून उखाड़ दिए जाते हैं, आंखों में मिर्चियां डाली जाती है। फिर से औरंगजेब पूछता है कि अपना धर्म बदल लो, लेकिन छत्रपति संभाजी महाराज इस बात को लेके राजी नहीं थे। तो औरंगजेब ने इनकी आंखें जला दी थी, लेकिन संभाजी महाराज कुछ बोले तक नहीं कि हमें छोड़ दो। उनके हाथों की उंगलियां काटी गई थी, पाव की भी उंगलियां काट दी गई और हाथ भी काट दिए गए थे, लेकिन संभाजी महाराज हार मानने को राजी नहीं थे। औरंगजेब ने इनकी खाल उतारना चालू करी। फिर पूछा औरंगजेब ने, लेकिन संभाजी महाराज छत्रपति वीर शिवाजी के पुत्र थे, हार क्या होती है वो जानते तक नहीं थे। ये दर्दनाक सिलसिला 40 दिन तक चलता रहा और अंत में औरंगजेब फिर से संभाजी महाराज से मिलने आता है और कहता है कि मैं हार मानता हूँ संभाजी महाराज तेरे आगे। इतना कह के संभाजी महाराज और कवि कलश को औरंगजेब मार देता है और ऐसे मारता है, पूरे शरीर के टुकड़े टुकड़े कर देता है और एक नदी के किनारे फेंक देता है। और दोस्तों, संभाजी महाराज को वहाँ के लोग, मराठा लोग जो थे वो उनको घर ले जाते हैं और अपने शरीर को सीलते हैं और बाद में अग्नि संस्कार करते हैं। दोस्तों कुछ समय बाद औरंगजेब भी वहाँ पर मारा जाता है। दोस्तों ये कहानी थी छत्रपति वीर संभाजी महाराज की। तो दोस्तों आप क्या कहना चाहते हैं कमेंट ज़रूर करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर मिलूंगा, तब तक के लिए जय हिंद।